नमस्कार दोस्तों, Employee khabar चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, आप एक पेंशन धारक है, चाहे आप किसी शासकीय विभाग के पेंशन धारक हो या प्राइवेट संस्था के पेंशन धारक हो, तो यहाँ पर पेंशन धारकों को हर साल यहाँ पर साल के अंत में अपना जीवन प्रमाण पत्र life certificate जमा करवाना होता है, जिससे कि ये साबित होता है कि ये पेंशन धारक अभी यहाँ पर जीवित है और आगे आने वाले वर्ष के लिए उसे यहाँ पर पेंशन के लिए वह एलिजिबल है। लेकिन यहाँ पर पेंशन धारकों को life certificate जमा करने, जीवन प्रमाण पत्र जमा करने में काफ़ी तरह की समस्या भी जाती है, क्योंकि ये जो पेंशन धारक होते हैं ये 60 वर्ष से ज़्यादा की उम्र के होते हैं। ऐसे में इन्हों बैंक में जाकर, PF खाता धारकों को PF office में जाकर या अपने अपनी संस्था में जाकर या डिजिटल तौर से भी CSS centre जाकर यहाँ पर life certificate जीवन प्रमाण पत्र जमा करने की ज़रूरत होती है। तो अब इन सभी झंझटों को बचने के लिए, इन सभी झंझटों से दूर होने के लिए सरकार ने यहाँ पर एक नया इंतजाम कर दिया है। जैसा कि आप यहाँ स्क्रीन पर डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी की ओर से किया गया ट्वीट देख पा रहे होंगे, जिसमें उन्होंने बताया है कि एक face recognition technology यहाँ पर लाई जा रही है, जिससे कि life certificate जमा करने से पेंशन धारकों को यहाँ पर मुक्ति मिल जाएगी। ये जो face recognition technology है ये एक मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से ही आपके चेहरे को यहाँ पर जो है स्कैन करेगी, आपको फेस को स्कैन करेगी और ये यहाँ पर बताएगी कि जो पेंशन धारक का चेहरा यहाँ पर स्कैन किया गया है, फेस स्कैन किया गया है, वो यहाँ पर जीवित है और उसका जो डिजिटल life certificate जीवन प्रमाण पत्र है वो ऑटोमेटिक ही यहाँ पर स्कैन करते ही सबमिट हो जाएगा। तो यहाँ पर पेंशन धारकों के लिए ये काफ़ी अच्छी फैसिलिटी, काफ़ी अच्छी सुविधा यहाँ पर जो है सरकार की तरफ से लाई जा रही है, जिसमें कि पेंशन धारकों को उनका जीवन प्रमाण पत्र life certificate जमा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और जो पेंशन धारक अपना यहाँ पर life certificate जमा कराना चाहते हैं उन्हें केवल मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से अपने फेस को केवल एक बार स्कैन करना होगा, जिससे कि यहाँ पर ऑटोमेटिक उनका डिजिटल life certificate जीवन प्रमाण पत्र सबमिट हो जाएगा। तो दोस्तों, यही एक लेटेस्ट अपडेट निकल कर आ रहा था पेंशन धारकों के लिए। यदि आप एक शासकीय विभाग के पेंशन धारक है या प्राइवेट विभाग के पेंशन धारक है, यदि आपको हर साल जीवन प्रमाण पत्र जमा करने की यहाँ पर ज़रूरत पड़ती है तो अब आने वाले दिनों में सरकार की ओर से ऐसी फैसिलिटी यहाँ पर लाई जा रही है। I hope ये वीडियो, ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसी तरह से PF pension सरकारी योजनाओं से जुड़े नए लेटेस्ट अपडेट, कर्मचारियों से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर को जानने के लिए हमारे चैनल Employee khabar को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।